हलो एर्यवन वेलकम बैक टू दो चनल गाइस कुछ दूनों पहले मैंने आपको अपने वीडियो में बताया था कि टैसला की कार सब फाइनली इंडिया में भी आ रही है टैसला की मॉडल 3 कार हमें इंडिया में देखने को मिलेगी सिर्फ यही कार इसलिए देखने को मिलेगी क्योंकि यह सबसे जादा अफोर्डेबल है तो आज हम मॉडल 3 कार के बारे में बाते करने वाले हैं देखेंगे क्या है इसके स्पेक्स यह वीडियो काफ़ इंट्रेस्टिंग होने वाली है आप वीडियो में लास तक बने रहिएगा सबसे पहले इस कार के उवरिव्यू की बाते करते हैं तो कार का लुक काफ़े नीट अन क्लीन है फ्रेंट पोर्शन पर आप देखेंगे तो यहाँ पर पेट्रोल या डीजल कार्स की तरहा कोई भी ग्रिल नहीं है यहाँ पर फ्रेंट में आपको एडाप्टिव LED हेडलाइट मिल जाती है और पीछे की टेलाइट भी LED की है माकीज पूरी कार का लुक अभी आप देखी रहे हैं टेसला की कार बहुत सेफ मानी जाती है टेसला सेफटी से कॉंप्रोमाइज नहीं करता टेसला की मॉडल 3 कार में भी अलुमिनेम फ्रेम का यूज किया गया है इसकी बोडी को लाइट वेट बनाने के लिए कारवन फाइबर का यूज किया गया है model 3 में हमें full glass roof मिल जाती है और इसकी जो roof और window की glass है वो 99% UV rays को block करती है अंदर interior की बात करें तो ये भी काफी clean है driving से related controls आपको steering पर ही मिल जाते है other features आपको इस बड़ी सी LCD screen में मिल जाती है बागी dashboard काफी clean है इस पे कोई भी button नहीं है इस car का main attraction है इसका autopilot feature और इस car में आप काफी सारे controls voice command के थ्रू भी control कर सकते है इसकी जो seat है वहाँ पे vegan leather या fake leather को use किया गया है या आपको pure leather के समान feeling तो नहीं देगा लेकिन यहाँ पे अच्छी बात ये है कि इस leather को बनाने के लिए animal skin का use नहीं किया गया है याने animal को हाम नहीं किया गया है टेसला eco friendly cars बनाता है और हमारे इस ecosystem में animals भी आते हैं इसकी जो LCD screen है उससे आप dual zone climate control कर सकते हैं navigation देख सकते हैं और power usage भी set कर सकते हैं अगर मैं short में बोलू तो इसमें आप वो सारी काम कर सकते हैं जो आप अपने mobile पर करते हैं यहां तक आप इसी screen पर game भी खेल सकते हैं इस कार की glove box and doors electronically open होते हैं इस कार में dual AWD motor को use में लिया गया है जो की 3.3 second में 100 km तक की speed अचीव कर सकती है 260 km इस कार की top speed है इसमें में 80 kWh की lithium-ion battery मिलती है जो की full charge में up to 500 km तक का range देती है और fast charging के साथ 30 minutes में full charge हो जाती है इस कार में 360 camera है लियर camera की quality भी काफी अच्छी है इसमें radar भी है जो की 160 meter तक की range तक work करता है इसमें एक dog mode है जिसमें basically कार का temperature dogs के according set कर दिया जाता है और LCD screen पर dogs के लिए pop up message swap होता है और एक valid parking mode है जिसमें car की top speed limit कर दी जाती है बुटी space lock हो जाते हैं entertainment और settings related controls band कर दिये जाते हैं यानि कि driver आपकी सिर्फ गारी को park कर सकता है और कुछ भी नहीं कर सकता इस बात में कोई doubt नहीं है कि Tesla की model 3 car बहुत जादा अच्छी है बस यहाँ पर दिक्कत यह है कि यह काफी जादा over price होने वाली है US में इस car की pricing है लगभख 38,000 डॉलर याने की करीब 28,000 रूपीज और इंडिया में इसकी pricing लगभख 55-60,000 रूपीज होने वाली है क्योंकि यह car fully imported है तो इसमें हमें 100% import duty देनी होगी जिसे कि इस car की pricing डबल हो जाती है इन केस यह car अगर इंडिया में manufacture होती तो इसकी pricing around 35-40,000,000 के बीज होती अगर आप यह car afford कर सकते हैं तो काफी अच्छी बात है आप यह car ले सकते हैं नहीं तो आप कुछ Indian electric cars को भी ले सकते हैं जैसे कि Tata की Nexoni भी यह Tesla की जितने high tech और advanced तो नहीं है लेकिन यह value for money car है और प्रवेज की electric car जो की इंडिया की खुद की Tesla है इस car के बारे में मैंने आपको पहले से ही वीडियो बना के बता दिया था अगर आपको वो वीडियो देखना है तो लिंक में आपको उपर i button पे और नीचे description में दे दूँगा बाकी दोस्तों अगर आपको ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल में नए है तो चैनल को subscribe कर दीजिए अगर आपका मेले कोई सवाले सुझाओ है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं मिलते हैं आपसे नेच्छ वीडियो में तब तक लिए बाब बैटे केर जैहिंद